Hello friends, आप सभी का हमारे चैनल के एक नई वीडियो में स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं Redmi Note 9 device में after MIUI 12.5 India stable update और global stable update hidden features. जहां दोस्तों आप लोगों को जो अमेजिंग Hidden Features बताने वाला हूं, जो अगर आप अपने डिवाइस में इनेबल करते हैं तो आपका जो डिवाइस है काफ़ी अच्छे से वर्क करेगा और आपका जो डिवाइस है काफ़ी अच्छा हो जाएगा। तो अगर आप लोग Redmi Note 9 device को यूज करते हैं तो पूरा वीडियो एंड तक देखते रहिए। साथ में अगर आप लोगों ने हमारे इस यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो और ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सो गाइस चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों सबसे पहला जो हिडन फीचर देखने को मिलता है आपके डिवाइस का जो नया कंट्रोल सेंटर है वहाँ पर डाटा यूसेज का ऑप्शन, जो कि आप लोग इजीली इनेबल कर सकते हैं अपने डिवाइस में। आप लोगों को सिंपली प्ले स्टोर ओपन करके यहाँ से मी कंट्रोल सेंटर APK नाम फाइल को डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद में आपके डिवाइस में इजीली इनेबल हो जाएगा। अगला जो हिडन फीचर देखने को मिलता है, आपका जो डिवाइस है उसका जो कंट्रोल सेंटर है ब्लर इफेक्ट अगर नहीं आ रहा है तो आप लोग उसे भी अपने डिवाइस में इनेबल कर सकते हैं, जिसके ऊपर मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बना दिया हूं। ऐप की बात करते हैं तो सेट एडिट एक ऐप का नाम है, उसी से होता है, तो आप लोग वहां से कर सकते हैं। अगला जो हिडन फीचर देखने को मिलता है आप लोग देख सकते हैं एंड्रॉयड टेन नेविगेशन बार। तो अगर आप लोग अपने Redmi Note 9 device में सेटिंग ओपन कर लेते हैं, उसके बाद में आप लोग जाते हैं एडिशनल सेटिंग्स में, उसके बाद में फुल स्क्रीन डिस्प्ले पर क्लिक करते हैं तो आप लोगों को जो नेविगेशन बार है वो देखने को मिलेगा, जो कि आप लोग देख सकते हैं। अगला जो हिडन फीचर देखने को मिलता है आपके डिवाइस में न्यू रिसेंट मेन्यू, जो कि आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा। अगला जो हिडन फीचर देखने को मिलता है शो स्क्रीन रिफ्रेश रेट। जी हाँ दोस्तों, आप लोग अपने डिवाइस में जो रिफ्रेश रेट है उसे शो कर सकते हैं अपने स्क्रीन पर। तो आप लोगों को सिंपली प्ले स्टोर से एक्टिविटी लॉन्चर नाम के APK file को डाउनलोड कर लेना है, जिसका जो साइज काफ़ी कम देखने को मिलता है। उसके बाद में ओपन कर लेना है, सारे परमिशंस दे देने हैं इस APK को। उसके बाद में मैं आपको बताऊंगा क्या करना है। तो इस तरह से यहाँ पर आप लोगों को इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आप लोगों को सर्च करना है, परफॉर्मेंस सर्च कर देना है। उसके बाद में आप लोगों को नीचे आना है तो आप लोग देख सकते हैं ऊपर से चौथे नंबर वाले ऑप्शन पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। बैटरी एंड परफॉर्मेंस लिखा हुआ देख सकते हैं, इसी पर क्लिक करोगे, स्टार्ट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद में आप लोग देख सकते हैं आपके डिवाइस में जो रिफ्रेश रेट है आपके स्क्रीन का वो शो करेगा, जो कि आप लोग देख सकते हैं। अगला जो हिडन फीचर देखने को मिलता है आप लोग देख सकते हैं, आप लोगों को यहाँ पर परफॉर्मेंस मोड इनेबल करने का जो ऑप्शन है वो देखने को मिलता है। तो उसे इनेबल करने के लिए आप लोगों को सिंपली एक्टिविटी लॉन्चर ऐप को डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना, जो कि मैं आपको बताया हूं। उसके बाद में आप लोगों को सर्च बार में सर्च करना है पावर। इसे सर्च करने के बाद में आप लोगों को यहाँ आप लोगों को सबसे नीचे आ जाना है। यहाँ पर आने के बाद में आप लोग देख सकते हैं इस वाले ऑप्शन पर आप लोगों को क्लिक कर देना है, जो कि आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद में आप लोगों को दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, परफॉर्मेंस एंड बैलेंस। तो आप लोगों को परफॉर्मेंस मोड को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में आपके डिवाइस में काफ़ी अच्छा खासा जो परफॉर्मेंस है आपकी डिवाइस का वो देखने को मिलेगा। अगला जो हिडन फीचर देखने को मिलता है आप लोग देख सकते हैं new video tool box UI. जी हाँ दोस्तों, आप अपने डिवाइस में नया video tool box UI enable कर सकते हैं। उसके लिए आप लोगों को एक एपीके को डाउनलोड करना होगा, जिसका जो डाउनलोड लिंक है मैंने अपने टेलीग्राम चैनल Technical Shivam Ji पर दे दिया हूँ। उसका जो लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अगर वह लिंक ओपन नहीं हो रहा तो आप लोगों को सिंपली टेलीग्राम पर Technical Shivam Ji सर्च कर लेना है। मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। गाइस आप लोग देख सकते हैं इस एपीके फाइल को अपने डिवाइस में डाउनलोड कर लेना है और मेरे डिवाइस में डाउनलोड हो रहा है। मैं इसे इंस्टॉल करके भी आप लोगों को दिखाऊंगा। तो आप लोगों को सिंपली इसे डाउनलोड करके अपने डिवाइस में इंस्टॉल कर लेना है, जो कि आप लोग देख सकते हैं। तो इसे डाउनलोड होने देते हैं। अभी गाइस आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है, लगभग यहाँ पर थोड़ा सा बचा हुआ है। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर फुली तरीके से डाउनलोड हो गया। तो आप लोगों को सिंपली इसे अपने डिवाइस में इंस्टॉल कर लेना है, जो कि आप लोग अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं इस तरह से आप लोग करोगे तो आप लोग देख सकते हैं कि जो नया गेम टर्बो का ईवाई है देखने को मिल जा रहा है, जो कि आप लोग देख सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात देखने को मिलती है। अगला जो हिडन फीचर देखने को मिलता है नया गेम टर्बो ईवाई, ये वीडियो टूल बॉक्स ईवाई था, नया गेम टर्बो ईवाई भी आप लोगों को देखने को मिल जाएगा, जो कि आप लोग इसी ऐप से इनेबल कर सकते हैं। अपने डिवाइस में कोई भी ऐप को इंस्टॉल कर लीजिए, उसके बाद में आपके डिवाइस में नया यहाँ पर गेम टर्बो ईवाई भी देखने को मिलेगा। सो गाइस फाइनली यही था आज की इस वीडियो में। मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो आपको पसंद होगी। वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ जो लोग Redmi Note 9 डिवाइस को यूज करते हैं। साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ऐसे वीडियो देखने के लिए मैं मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।